आखिरकार भवानी सवी की शादी पक्की करने में काम्याव हो ही गई जो लड़के वाले अब सवी को देखने आये थे वो लोग सवी से बहुत जादा इंप्रेस हैं और अपने बेटे समरित की शादी सवी के साथ करना चाते हैं लेकिन यहां सवी को लेकर जिस तरीके की बाते वो कर रहे थे जिस तरीके से उसकी पढ़ाई पर सवाल उठा रहे थे उसके डिबेट कॉम्पिटिशन में हिस्सा लेने पर सवाल उठा रहे थे ये बात अब सवी को सता रही है क्योंकि सवी अपनी पढ़ाई पूरी करना चाती है वो अपने आई बाबा का सपना पूरा करना चाती है वो कलेक्टर बनना चाती है और इसलिए वो शादी के लिए भवानी और अश्वनी ताई के कहने पर तैयार तो हो गई है लेकिन वो अपनी पढ़ाई नहीं छोड़ सकती और इसलिए जब लड़के वालों ने साफ साफ कहा कि उन्हें लड़की पसंद है तो सभी ने भी अपनी तीन शर्ते शादी से पहले लड़के वालों के सामने रख दी है हालाकि ये शर्टे सुन कर क्या शादी के लिए तयार हो पाएंगे लड़के वाले इसके लिए तो तो थोड़ा इंतजार करना होगा लेकिन हम आपको बताते हैं कि सवी ने क्या-क्या शर्टे जो हैं वो लड़के वालों के सामने रख दी है तो पहली शर्ट जो सवी ने रखी है वो ये रखी है कि वो शादी के बाद अपनी पड़ाई नहीं छोड़ेगी दूसरी बड़ी शर्ट जो उसने रखी है वो ये रखी है कि वो शादी के बाद भी अपने परिवार का ध्यान रखेगी क्योंकि उसके परिवार में उसके जितने भी माबाप तो है नहीं लेकिन अश्वनीताई, भवानी और निनाद ये तीनों ही बहुत बूड़े हैं और उसका भाई वीनू यहाँ पर नहीं बलकि बाहर पड़ता है और ऐसे में वो अगर इसी शहर में शादी कर रही है तो सिर्फ और सिर्फ इस लिए ताकि वो अपने परिवार के करीब रह सके तीसरी बड़ी शर्त जो सवी रखती हुई नजर आएगी वो ये होगा कि अगर उसको अपने प्रोफेशन के चलते कभी ट्रांस्वर भी मिले तो उसके लिए उसका परिवार नहीं रोकेगा तो एक बात तो तैह है कि सवी शादी से इंकार नहीं कर रही लेकिन शादी के बाद वो अपने सपनों को कुछलना नहीं चाहती और इसी लिए ये सारी शर्ते उसने रख दी हैं आप इस बारे में क्या कहेंगे कमेंट करके जरूर बताएं लेकिन उससे पहले हमारे चैनल टीवी विंडो को सब्सक्राइब करना ना भूलें